एक बार फिर बिहार दौरे पर 16 अप्रैल को आएंगे पीएम मोदी। इस दौरान पीएम मोदी पूर्णिया और गया में दो जनसभा को करेंगे संबोधित। गया के गांधी मैदान में पूर्व सीएम जीतन राम मांझी और पूर्णिया में जेडीयू प्रत्याशी संतोष कुशवाहा के समर्थन में करेंगे वोट की अपील। UP के सीएम योगी आदित्यनाथ ने Aurangabad और Nawada में चुनावी रैली को किया संबोधित। इस दौरान सीएम योगी ने आरजेडी और अखिलेश यादव पर जमकर साधा निशाना। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने एलजेपीआर नेता चिराग पासवान के 40 की 40 सीटें जीतने वाले दावे पर कसा तंज। कहा, आने वाले समय में सब पता चल जाएगा, चिराग का तो खुद छिन गया घर। बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी के कितनी जमीन लेंगे वाले बयान पर भड़की आरजेडी प्रत्याशी मीसा भारती। मीसा भारती ने पलटवार करते हुए कहा कि अभी मामला न्यायालय में चल रहा है, मेरा मुंह मत खुलवाइए वरना अभी यहीं सब बता देंगे। Gumla में आज धूमधाम से किया गया चैती छठ पूजा का समापन। इस दौरान छठ व्रतियों ने उदीयमान सूर्य को अर्घ देकर मांगी अपनी अपनी मन की मुराद, साथ ही सूर्यदेव से प्रार्थना भी की। बिहार आएंगे पीएम मोदी, दो जगहों पर करेंगे जनसभा। Aurangabad और Nawada में सीएम योगी की चुनावी हुंकार। चिराग पासवान और तेजस्वी यादव के बीच जुबानी जंग। सम्राट पर भड़की मीसा भारती, कहा मुंह मत खुलवाइए। जलापूर्ति योजना कार्यों का जायजा लेने पहुंचे पदाधिकारी। Gumla में धूमधाम से किया गया छठ महापर्व का समापन। पीएम मोदी एक बार फिर 16 अप्रैल को बिहार दौरे पर आ रहे हैं, जहां पीएम मोदी पूर्णिया और गया में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। इस मौके पर गया के गांधी मैदान में पूर्व सीएम जीतन राम मांझी और पूर्णिया में जेडीयू प्रत्याशी संतोष कुशवाहा के समर्थन में वोट की अपील करेंगे। UP के सीएम योगी आदित्यनाथ ने Aurangabad के रतनुआ में आज एनडीए प्रत्याशी सुनील सिंह के समर्थन में चुनावी जनसभा की। इस दौरान मंच से जनता को संबोधित करते हुए सीएम योगी ने आरजेडी पर निशाना साधा और कहा कि आरजेडी से कोई उम्मीद मत रखिए, वो सिर्फ परिवार की पार्टी है। लालू जी को परिवार के आगे कुछ दिखाई नहीं देता, वो केवल परिवार के लोगों को टिकट देते हैं। विपक्ष ने केवल समस्याएं दी, लेकिन मोदी जी ने समाधान दिया है। Aurangabad में चुनावी सभा के दौरान सीएम योगी ने अखिलेश यादव पर भी जमकर हमला किया। बोला उन्होंने, लालू जी के एक परिवार वाले यूपी में भी हैं, जिन्हें हमने बिल्कुल शांत कर दिया है। BJP जो कहती है वो करके दिखाती है, यही मोदी की गारंटी है। बिहार विश्वविद्यालय में शिक्षकों, कर्मचारियों और पेंशनरों के वेतन भुगतान नहीं होने पर एबीवीपी कार्यकर्ताओं ने शिक्षा विभाग के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। इसी क्रम में एबीवीपी कार्यकर्ता शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के रवैये से नाराज होकर उनके आवास का घेराव करने पहुंचे, जहां शास्त्री नगर थाने की पुलिस और कार्यकर्ताओं के बीच झड़प हो गई। वहीं मौके पर पुलिस ने कुछ कार्यकर्ताओं को हिरासत में लिया।
बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने बिहार स्टेट जर्नलिस्ट एसोसिएशन की तरफ से दानापुर सगुना मोड़ के समीप मान्या रिसोर्ट में आयोजित पत्रकार सम्मान समारोह में शिरकत की। साथ ही उन्होंने पत्रकारों और विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय कार्य करने वालों को सम्मानित किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए राज्यपाल ने कहा कि पत्रकार समाज के अंतिम व्यक्ति से जुड़ी हुई समस्याओं को भी समान लाते हैं। ईश्वर प्रदत्त दायित्वों को ठीक ढंग से निभाना हमारा महत्वपूर्ण कर्तव्य है। हमने समाज हित में निरंतर अपना योगदान देना चाहिए। आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव ने BJP और PM Modi पर जमकर प्रहार किया। उन्होंने कहा कि एनडीए में बहुत घबराहट है। ये लोग घबराहट में आकर 400 पार की बात कर रहे हैं, जबकि इनके नेता खुले में संविधान बदलने की बात कर रहे हैं। जो भी संविधान को बदलने की कोशिश करेगा, देश की दलित और गरीब जनता इनकी आंख निकाल लेगी। BJP लोकतंत्र को खत्म करना चाहती है। लोकसभा चुनाव को लेकर सियासत गरमाई हुई है। इसी कड़ी में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने BJP को खुली चुनौती देते हुए कहा कि अगर BJP में हिम्मत है तो हिंदू मुस्लिम, ईडी सीबीआई जैसे सात मुद्दों को दरकिनार कर चुनाव लड़कर दिखाइए, और अगर इन मुद्दों को छोड़कर चुनाव लड़ती है तो 100 सीटें भी नहीं आएंगी। सारण लोकसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार में जुटी लालू यादव की बेटी रोहिणी आचार्य ने भी BJP को खुली चुनौती दी। रोहिणी ने कहा कि अभी पापा की तबीयत सही नहीं है, BJP वाले पहले उनके बेटे बेटी और बिहार की जनता से लड़ लें, फिर मेरे पिताजी से फरियाद लीजिएगा। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव और आरजेडी प्रत्याशी रोहिणी आचार्य के BJP को चुनौती देने पर एलजेपीआर के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने पलटवार किया है। चिराग पासवान ने कहा कि विपक्ष PM Modi पर जितना प्रहार करता है, असल में एनडीए को उतना ही फायदा होता है, क्योंकि हकीकत यह है कि देश की जनता PM Modi के साथ है और जनता कभी भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं करती। पूर्व सांसद आनंद मोहन अपनी पत्नी लवली आनंद के लिए शिवहर में चुनाव प्रचार के लिए गए थे, जहां आनंद मोहन ने नाम लिए बिना लालू तेजस्वी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि जो लोग खुद को महिषासुर के परिवार का बताते हैं वो कुछ भी कह सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी के कितने जमीन लेंगे वाले बयान पर पाटलिपुत्र प्रत्याशी मीसा भारती भड़क उठी। मीसा भारती ने सम्राट चौधरी के बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि मामला अभी न्यायालय में चल रहा है, मेरा मुंह मत खुलवाइए वरना यही सब बता देंगे। मुंगेर जिले के तारापुर विधानसभा के धौरी पंचायत के हाथीनाथ मैदान में बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी, सांसद चिराग पासवान और मंत्री हरि सहनी हेलीकॉप्टर से पहुंचे, जहां पहुंचने के बाद सबसे पहले दोनों नेताओं ने मंच से मतदाताओं से अपनी प्रत्याशी अरुण भारती के पक्ष में वोट करने की अपील की।
बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने मंच पर अपने भाषण में कहा कि मोदी जी की गारंटी है, उन्होंने जो वादा किया उसको पूरा किया और जो वादा करेंगे उसे भी पूरा करेंगे। आज दुनिया का कोई भी देश हो भारत को नजरअंदाज नहीं कर सकता। साथ ही उन्होंने लालू तेजस्वी पर भी तंज कसते हुए कहा कि ये लोग सनातन विरोधी हैं। चारा घोटाले के दोषी सावन में मटन बनाकर राहुल गांधी को खिलाते हैं तो नवरात्र में हेलीकॉप्टर में बैठ तेजस्वी मछली खाकर सनातन विरोधी होने का सबूत देते हैं। एलजेपीआर के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने मंच पर जनता को संबोधित करते हुए कहा कि आज प्रधानमंत्री के नेतृत्व में भारत का डंका बज रहा है, अर्थव्यवस्था काफी मजबूत हुई है। मोदी जी ने भारत को दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित राष्ट्र बनाने का संकल्प लिया है, जिसके लिए हम सभी को मोदी जी के हाथों को मजबूत करना है। वहीं उन्होंने अपने दस साल के संसदीय कार्यकाल का जिक्र करते हुए कहा कि पहले एक सांसद था, लेकिन इस बार अरुण भारती को जिताइए, अरुण भारती के साथ मैं भी लगा रहूंगा। साहिबगंज जिले में चल रहे शहरी जलापूर्ति योजना के कार्यों का निरीक्षण करने डीसीसी, एसडीओ एवं अन्य पदाधिकारी पहुंचे, जहां वो चल रहे कार्यों का निरीक्षण करने सबसे पहले कमल टोला स्थित पहुंचे। वहां चल रहे कार्यों को देख नाराजगी जताते हुए कंपनी के कर्मियों को जमकर फटकार लगाई और सरकार की महत्वाकांक्षी योजना का काम एक हफ्ते के भीतर करने का निर्देश दिया। Aurangabad में भगवान भास्कर की नगरी देव में स्थित त्रेताकालीन कुष्ठ निवारण तालाब में आज उगते सूर्य को करीब सात लाख से ऊपर श्रद्धालुओं ने अपना अर्घ अर्पित किया। इस अर्घ के साथ चार दिवसीय छठ महापर्व का अनुष्ठान समाप्त हुआ। चार दिवसीय लोक आस्था का महापर्व छठ पूजा आज नालंदा जिले में धार्मिक वातावरण और श्रद्धा पूर्वक संपन्न हुई। इस महापर्व के चौथे और आखिरी दिन छठ व्रतियों ने उदयमान भगवान सूर्य को अर्घ दान कर छत्तीस घंटे का निर्जला उपवास तोड़ा। भागलपुर के बरारी पुल घाट, बरारी सीढ़ी घाट, मुसहरी काली घाट, खिरनी घाट, बूढ़ानाथ घाट में सुबह चैती छठ को लेकर उगते भगवान भास्कर को अर्घ देने के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ पड़ी। इस मौके पर बरारी छठ घाट पर जगदीशपुर अंचलाधिकारी स्मिता कुमारी भी मौजूद रही। वहीं छठ में घाट की सुरक्षा में राहत बचाव कार्य को लेकर विभिन्न छठ घाटों पर एसडीआरएफ की टीम के अलावा आपदा मित्र और गोताखोरों की टीम नियुक्त की गई थी। चैत्र माह में किए जाने वाले अनुष्ठान चैती छठ की पूजा आज सोमवार को उदीयमान सूर्य को अर्घ देने के साथ संपन्न हो गई। मुंगेर के प्रमुख गंगा घाटों स्थित जिले के विभिन्न ताल तलैयों पर व्रतियों ने सूर्य की षष्ठी पूजा कर अपने व्रत को पूर्ण किया। अर्घ के बाद व्रतियों ने हवन कर गंगा में दीप दान किया और अदरक गुड़ खाकर पारण किया। आज सोमवार को Gumla में धूमधाम से चैती छठ पूजा का समापन किया गया। इस दौरान पर छठ व्रतियों ने उदयमान सूर्य को अर्घ देकर अपने अपने मन की मुराद मांगी, साथ ही सूर्य देव से प्रार्थना की।
UP के सीएम योगी आदित्यनाथ ने Nawada में BJP प्रत्याशी विवेक ठाकुर के समर्थन में वोट की अपील की। इस दौरान जनसभा को संबोधित करते हुए सीएम योगी ने आरजेडी को तमंचा लहराने वाली पार्टी बताते हुए कहा कि जहां एक तरफ PM Modi भारत को डिजिटल और एलईडी युग में ले गए हैं, तो दूसरी तरफ आरजेडी लालटेन युग में बिहार को लेके जाने में लगी है। आरजेडी को रंगदारी वसूली से फुर्सत नहीं है, इन टैबलेट से क्या मतलब, इसलिए तो ये लोग डिजिटल इंडिया का विरोध करते हैं। एलजेपीआर नेता चिराग पासवान के 40 की 40 सीट जीतने के दावे पर तेजस्वी यादव ने जोरदार तंज कसा है। तेजस्वी ने कहा कि आने वाले समय में सब पता चल जाएगा, चिराग पासवान का तो खुद का घर छिन गया है। लोकसभा चुनाव को लेकर मधेपुरा में आज जेडीयू प्रत्याशी दिनेश चंद्र यादव ने नामांकन दाखिल किया। नामांकन दाखिल करने के बाद मधेपुरा के रास बिहारी विद्यालय मैदान में सभा को आयोजन किया गया था, जहां दिनेश चंद्र यादव ने मीडिया के सामने कहा कि चुनाव पूरी तरह से स्पष्ट है। जो माहौल बिहार और पूरे देश का है, इसमें कुछ बताने की जरूरत नहीं है। आम जनता भी इस बात को महसूस कर रही है। हर तरफ एनडीए के 400 पार की बात हो रही है। दरभंगा पहुंचे BJP के प्रदेश प्रवक्ता राजीव रंजन ने मीडिया के सामने BJP के मैनिफेस्टो पर बयान दिया। उन्होंने कहा कि हमारा जो विपक्ष टुकड़े टुकड़े गैंग में बटा हुआ है, उसके हिसाब से सिर्फ सरकारी नौकरी ही रोजगार है, ताकि सरकारी नौकरी के तहत जमीन लेकर सरकारी नौकरी दी जा सके। बिहार के अंदर इतनी बड़ी बहाली हुई, चार महीने तक उनके मंत्री कार्यालय नहीं गए, एक फाइल पर शिक्षा मंत्री का हस्ताक्षर नहीं है और हमारे विपक्ष के युवराज तेजस्वी अपनी पीठ थपथपा रहे हैं। तेजस्वी के एक करोड़ नौकरी देने वाले वादे पर BJP के प्रदेश प्रवक्ता राजीव रंजन ने Lalu परिवार पर कटाक्ष करते हुए कहा कि पहले पिताजी, फिर उनकी माताजी, फिर वो खुद तेजस्वी यादव और आखिर में एक और प्रोडक्ट लॉन्च हो गया। इस बार वादे हजार है, भ्रमित करने वाले तरीके हजार हैं, इन लोगों से कुछ नहीं होगा। देश की जनता ने ठान लिया है कि अब सिर्फ और सिर्फ एनडीए और बाकी कुछ नहीं। पाकुड़ के BJP जिला कार्यालय में अल्पसंख्यक मोर्चा की राष्ट्रीय मंत्री मिस फिका हसन ने BJP के संकल्प पत्र को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान मिस फिका हसन ने बताया कि BJP के संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी 2024 नाम दिया गया है। संकल्प पत्र में समान नागरिक संहिता से लेकर गरीबों और बुजुर्गों के लिए BJP के बड़े वादे शामिल हैं। देश के 140 करोड़ लोगों के सपनों को हकीकत में बदलने का संकल्प पत्र है, इसलिए मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरी होने की भी गारंटी। नालंदा जिले के सिलाव थाना क्षेत्र के करियाना गांव में पंचायत मुखिया ने आचार संहिता के नाम पर प्रशासन को ठेंगा दिखाया है, जहां पंचायत के माननीय मुखिया राजकुमार रजक के बेटे के तिलक समारोह में जमकर बार बालाएं थिरक रही हैं और प्रशासन के लगातार मनाही के बावजूद पूरी रात प्रोग्राम होता रहा। वीडियो वायरल होने पर प्रशासन की नींद खुली है। इस मामले में थाना प्रभारी सिलाव मोहम्मद इरफान खान ने बताया कि मामले की जांच की जा रही है, दोषी लोगों पर कार्रवाई की जाएगी।